सर आपसे जाना चाहूंगी अगर बात करें ये तो बजट की बात हो गई अगर बात करें डी मॉलिटिशन की तो क्या फार्मर्स के उपर जो किसान है उसके उनके उपर किस तरके का इसका प्रभाव पड़ा है क्या सकरात्मक प्रभाव पड़ा है या नकरात्मक क्योंकि कई कि रिपोर्ट्स आये हैं इसको लेकर इसका प्रभाव तो निश्यंद रुप से ये निरने देशित में था और कहे ना कहें इसके पीछे सरकार की सोच थी कि कैसे हम इसे देश में भष्टा चारू काला धन पर हम कैसे ब्रेक लगाएं कैसे हम नियंतरन करें तो सबाई करूप से कहें ना कहीं किषानों में नोटबंदी का कहा जाए कि निश्यंद रुप से सकरात्मा कि इसका प्रभावपडा है लोग खुश हैं सर अगर बात की जाए वेस्ट बंगॉल की तो कई सारे ऐसे स्टेट हैं और वेस्ट बंगॉल भी उसमें से एक है जो कि ये कहता है कि हम हमें आरी अंदेखी करता है सेंट्रल गॉवर्मेंट हमारे हमारा ध्यान नहीं रखता है तो इस पर क्या रेक्शन है कितनी सच्चा है इस बात पर किंदर सरकार के लिए भार सरकार के लिए सभी राज बराबर हैं और किसी भी राज की अंदेखा नहीं की जा सकती ये मन की भाव की बात है कि हम सोच क्या रहे हैं लेकिन मैं मानता हूँ कि कंदर सरकार ने हमारे देश के प्रधान मंत्री जी ने कभी बंगाल की कभी किसी प्रकार की पिक्षा नहीं की और भर सरकार के नजरों में सभी राजों के प्रती समान है किसी की अन देखा करके इस देश का विकास नहीं किया जा सकता इसलिए मैं इसी बात को मैं गलत मानता हूँ कि बंगाल की अन देखी की जा रही है या बंगाल को पिक्षित क्या जा रहा है सभी का सभी राजों का समान रुप से विकास होगा हम विकास के लिए प्रतन सील हैं चाहे किसी भी मिनिस्ट्री का मामला हो किसी भी मंत्राले का हो केंदर सरकार समगर विकास के लिए पूरे देश का और देश की अंदर में राज है इसलिए किसी भी राज की उपेक्षा नहीं किया सकते अगर बात करें प्रदान मंत्री मोधी जी ने काफ़ी सारी योजनाय शुरू की ऐसे में कौन सा वो प्रोजेक्ट है आपके डिपार्टमेंट का जो आपको लगता है कि काफी सक्सेस्फुली रन कर रहा है और काफी आगे जा चुका है अशे तो देखा जाए तो हमारे मंतराले के दिश्टी से बीच के दुनों में जो दो तिन महत्तपून जो निर्ने लिये गए विसे शुरूप से किशानों के कलेणार्थ का जाए कि जो स्वेल हेल्थ कार्ड का जो कारकरूम है उसके लावे प्रदान मंत्री फशल विमाय वह जनाएं जो हैं, इसे अनको करिक प्रकिए एभी हमने चैनलों के मादम से बीस्पेशल किसाम, डिडी चैनल मंतराले ने परारण किया है, यस सारे कारकरम जो हैं, मैं समझता हूं कि हुआ कि किसानों को इसके मादम से काफ़ी लाप पहुँचे हैं. लेके सर आपसे जानदा चाहूंगी अगर बात करें खेती की या किसानों की तो आजकल उन्नत खेती करने के लिए किसानी करने के लिए काफी सारे नए प्रयोग किये जा रहे हैं लाए जा रहे सभी किसानों तक वो एक्यूप्मेंट्स पहुचे वो यंत्र पहुचे और किसान जो है ज़्यादा से ज़्यादा सिक्षित हो उनको जमीनी स्तर पर जाकर सिक्षा दी जाए इसके लिए सरकार क्या प्रयास कर रही है हम प्रेतनशील हैं हमारे मंत्रा लेकि जो भी हमारे इन कार्योंग से जुड़े हुए जो भी हमारे संस्थान है चाहे वो सोद का छेत्र हो या जो भी नहीं नहीं तक्निकियां चाहे उन्नत बीच के मामले में हो चाहे उन्नत किशिम के जो खास करके किशानों के लिए जो लावदायक हो सकता है जो कारगर हो सकता है ऐसे सभी चीज़ों को हम प्रयास करें कि सिधा किसानों को इसकी बहतर ढंक से इसकी जनकारियां दी जाए और उन सुनसाधन जो उन सुनसाधन किसानों तक पहुंचे और उसी में से आधरनी प्रधान मंत्री जिन्वागामी दोहजार वाइस तक का जो एक टार्गेट रखा ह किसानों के संदर्व में कि हम कैसे उनसकी आयको दुगनी करें तो मैं समझता हूं कि बिना तक्नीकी ग्यान के और आज चाहे मारगेनी खेती की बात करें या जो भी संबह हो सकते हैं चाहे आज वंड्रोफ वंड्रोफ की भी जो बात चल ली है कि एक-एक बूंद का हम फश कि पीस जाहे जबर उजणा कि माधंसे या काई जो महत्व्त जो नियरणे लिए गया हैं मैं समझता हूं कि आने वाले समय में हमारे किशानों के उनकी आय बढ़ाने में और किशानों के कलियानकारी वज़नाओं में इन तमाम कारें। के माधधम से हम निश्विवी वर्ट हूंगे है। सार अगर बात करेंहाड केसान क्रिडिट कार्ड, एक काफी अच्छी योज़ना हैं, तो यह कितने असद्विल्ड पूरे राज्यों में अगर बात की जायात? तमाम राजियों में, कितने सक्सेस्फुल ये रन कर रहा है, कितने अच्छी तरीके से इसका जो लाब है, वो किसान उठा पा रहे हैं। निश्चिंत रुप से उन्हें बैंकों के मादम से भी एक तरह से कहा हैं, उनके और सक्ताओं के नुशार खाद वीज ये उन्हें, चीजों की कितना सकों की दवाओं की जो और सक्ताओं पड़ती हैं, एक कि इसके कार्ड के मादम सुने लाब मिलता है।